चीन के केंड्रिय बैंक पीपोल्स बैंक ओफ चाइना पी बी ओसी ने मार्च की तिमाही में भारत के निजी क्षेत्र के हाउसिंग फाइनेंस लेंडर आवासी अवितरिंडाता HDFC लिमिटेड में एक फीसदी से ज्यादा की हिस्सेदारी हासिल की है इसके लिए पी बी ओसी ने HDFC के 1.75 करोण शेर खरीदे हैं माना जा रहा है कि यह विनिमे जन्वरी से मार्च 2020 के बीच हुआ है विन्यामक एक्सचेंज की सूचना के मताबिक चीन के बैंक ने 1.74.92.909 करोण शेर खरीदे हैं जिससे उसे 1.01 फीसदी की हिस्सेदारी प्राप्त हुई है उन लेखनी यहे कि पिछले कुछ सब्ताह में HDFC लिमिटेड के शेर की कीमतों में गिरावत दर्ज हुई है फरवरी के पहले सब्ताह से यह गिरावत शुरू हुई थी जिसके बाद इसकी कीमत में 41 फीसदी तक की कमी देखी गई HDFC के उपाध्यक्ष और CEO के कई मिस्त्री ने कहा कि मार्च 2019 तक People's Bank of China के पास 0.8 शुन्य प्रतिशत हिस्सेदारी थी और मार्च 2020 में इसमें 0.2 शुन्य प्रतिशत की बढ़त हुई गौर्टलब है कि चीन एशिया के प्रमुक देशों के वित्तिय संस्थानों में ऐसे समय पर निवेश कर रहा है जब जब प्रमुक खर्थव्यवस्थाओं के शेर बजार में गिरावत आ रही है चीन ने हाल के वर्षों में मुख्या रूट से बुनियादी धाचा परियोजनाओ और प्रोध्योगी की कमपनियों सहित पाकिस्तान वब बांगला देश में भी निवेश बढ़ाया है वह लगातार एशियाई देशों में अपने आर्थिक दाइरे में तेजी से बढ़ाया है